नमस्कार दोस्तों, मैं आलोक सिंह आपका अपने YouTube channel GYANGANGA ALOK पर हार्दिक स्वागत करता हूं। कल मेरे बहुत से व्यूअर्स ने मुझे एक प्रश्न पूछा था, उनमें से मैंने एक व्यूअर का नाम चयन किया है और उनका प्रश्न बहुत अच्छा है। हो सकता है आपके मन में भी ये प्रश्न हो और आप पूछ ना पाए हों। उसी प्रश्न का स्पष्टीकरण देने के लिए मैंने ये वीडियो बनाया है। मैं एक सूचना और देना चाहता हूं कि यदि आप मुझे कमेंट बॉक्स में प्रश्न करेंगे और मुझे लगेगा कि इस विषय पर मुझे वीडियो बनाना चाहिए, तो मैं उनमें से एक व्यूअर का नाम रैंडमली सेलेक्ट करके उनका नाम अपने वीडियो में भी अनाउंस करूंगा और उनके प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। बहुत से व्यूअर्स ने यह प्रश्न किया है, वो आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। जो मेरे व्यूअर हैं नरेश कारट, उन्होंने मेरे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके प्रश्न पूछा कि क्रमांक प बारह तीन वित्त नियम 2022 दिनांक अठारह चार बाईस राजस्थान सरकार द्वारा जारी आदेश को समझाइए। मेरे व्यूअर हैं ये नरेश कारट। मैं आपको फिर बता दूं कि यदि आप भी मुझसे इस प्रकार से प्रश्न पूछेंगे और मुझे लगेगा कि इस विषय पर मुझे वीडियो बनाना चाहिए, तो मैं निश्चित रूप से उस पर वीडियो बनाऊंगा और आपका नाम मैं चैनल पर अनाउंस भी करूंगा। इनके प्रश्न का उत्तर दूं उससे पहले आपको इस आदेश के संदर्भ में बता दूं, ये आदेश कल ही जारी हुआ है और कल एक आदेश और जारी हुआ था जिस पर मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूं। शायद उन्होंने उस वीडियो को देखा हो तभी ये प्रश्न उन्होंने मुझसे किया है। मैंने अपने YouTube channel से वो उनके कमेंट का स्क्रीनशॉट ये देखिए आपको यहाँ पर लगा रखा है, मैंने उनके द्वारा प्रश्न पूछा गया है इस वीडियो पर जो कि मेरे चैनल पर है ये वीडियो। इस वीडियो को देखते हुए उन्होंने ये प्रश्न पूछा है, उसी प्रश्न का उत्तर मैं देने जा रहा हूँ। आदेश क्या है चलिए पहले हम वो देखते हैं और उसका स्पष्टीकरण भी मैं आपको उसी आदेश में दूंगा। मेरे YouTube channel पर नरेश जी द्वारा जो प्रश्न पूछा गया था उसके संदर्भ में जिस आदेश की वो बात कर रहे थे वो आदेश आपके समक्ष स्क्रीन पर है, दिखाई दे रहा है। देखिए उसका क्रमांक वही है जो उन्होंने कमेंट बॉक्स में मुझे पूछा था।
और ये भी कल जयपुर से दिनांक 18 अप्रैल 2022 को जारी हुआ है। इस आदेश के संदर्भ में स्पष्टीकरण क्यों मांगा है उन्होंने, वो मैं आपको बता देता हूँ। क्योंकि ये आदेश जारी हुआ है, इसमें ये कहा गया है कि कुछ विभागों में अभी भी एनपीएस लागू रहेगी और कुछ विभागों में एनपीएस लागू रहेगी और उन्होंने यहाँ से राजकीय उपक्रम शब्द को देखा है, जहाँ तक मैं समझता हूँ। तो वो इस शब्द से दिग्भ्रमित हुए हैं और उसके कारण से उन्होंने ये प्रश्न पूछा है। चलिए मैं आपको पूरा बताता हूँ इस आदेश के बारे में, इसका स्पष्टीकरण देता हूँ। इस आदेश का विषय है दिनांक एक एक दो हज़ार चार एवं उसके पश्चात नियुक्त कार्मिकों के लिए पुरानी पेंशन योजना OPS, मतलब एक एक चार के बाद, एक एक चार से एक एक चार के बाद जो भी कर्मचारी नियुक्त हुए हैं उनके लिए ओल्ड पेंशन स्कीम लागू कर दी गई है। ये घोषणा माननीय मुख्यमंत्री जी ने अभी बजट सत्र में की थी। उसको लागू करने के निर्णय के दृष्टिगत राजकीय उपक्रमों, स्वायत्तशासी निकायों, विश्वविद्यालयों में नवीन अंशदायी पेंशन योजना हेतु वेतन से मासिक कटौती के संदर्भ में ये आदेश है। इस आदेश का संदर्भ आप पढ़ेंगे तो आपको अधिकांश चीज़ समझ में आ जाएगी। वित्त नियम विभाग की समसंख्य परिपत्र चौबीस तीन बाईस उपरोक्त विषयांतर्गत संदर्भित परिपत्र द्वारा राजकीय उपक्रम स्वशासी निकाय जिनके कार्मिकों, यहाँ से ध्यान से देखिएगा, राजकीय उपक्रम और स्वशासी निकाय, एक तो ये राजकीय उपक्रम और दूसरा स्वशासी निकाय, ये दोनों के कार्मिकों के लिए एक एक चार से पूर्व नियुक्त की स्थिति में पुरानी पेंशन योजना OPS तथा उसके पश्चात नवीन अंशदायी पेंशन योजना एनपीएस लागू है। उन संस्थाओं में दिनांक एक एक चार एवं उसके पश्चात नियुक्त कार्मिकों के लिए नवीन अंशदायी पेंशन योजना वर्तमान में लागू है। उनके नवीन अंशदायी पेंशन हेतु होने वाली 10% मासिक कटौती को समाप्त करते हुए दिनांक एक चार दो हज़ार बाईस से वेतन का भुगतान किए जाने का प्रावधान किया गया था।
उक्त परिपत्र के संदर्भ में परिपत्र के क्रम में वित्त विभाग को मार्गदर्शन हेतु प्रकरण संदर्भित हो रहे हैं कि वास्तव में वित्त विभाग से किसी ने ये प्रश्न किए थे जो उनके जहन में थे और उन्हीं प्रश्नों का उत्तर स्पष्टीकरण वित्त विभाग ने जारी किया है। प्रश्न क्या था जो वित्त विभाग से राजकीय उपक्रमों के कर्मचारी, स्वायत्तशासी निकायों के कर्मचारियों ने पूछा था, वो पहला प्रश्न ये है, क्या दिनांक एक चार एक एक दो हज़ार चार के पश्चात अस्तित्व में आए, ध्यान से सुनिएगा, एक एक दो हज़ार चार के पश्चात अस्तित्व में आए राजकीय उपक्रम स्वशासी निकाय पर उक्त परिपत्र लागू होगा या नहीं? कौन सा परिपत्र? कि एनपीएस की कटौती बंद होगी या नहीं, पहली चीज, यानी उनको ओपीएस मिलेगी या नहीं। दूसरा प्रश्न है, क्या संदर्भित परिपत्र विश्वविद्यालयों पर भी लागू है? क्योंकि पूर्व क्योंकि पूर्व परिपत्र में विश्वविद्यालय के नाम का उल्लेख नहीं था। दो प्रश्न पूछे गए हैं, एक तो ये कि एक एक दो हज़ार चार के पश्चात अस्तित्व में आए राजकीय उपक्रम और स्वशासी निकाय जिनकी स्थापना ही एक एक चार के बाद में हुई है, क्या उन पर भी ओपीएस लागू है या नहीं? दूसरा प्रश्न ये था कि क्या विश्वविद्यालयों पर भी ये योजना लागू है ओपीएस वाली अथवा नहीं? तीसरा प्रश्न है, जिन राजकीय उपक्रम स्वशासी निकाय के कर्मचारी भविष्य निधि भविष्य निधि प्रोविडेंट फंड जो होता है एवं अन्य प्रावधान एक्ट उन्नीस सौ चौवन के अंतर्गत एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ईपीएफ या सीपीएफ कंट्रीब्यूटरी पेंशन फंड या अन्य योजना लागू है, उसके संदर्भ में क्या निर्देश हैं? तीन प्रश्न थे। पहला कि एक एक चार के बाद नियुक्त स्थापित जो राजकीय उपक्रम है, स्वशासी संस्थान है, क्या उन पर भी ओपीएस लागू है अथवा नहीं? दूसरा प्रश्न था कि क्या विश्वविद्यालयों पर भी ये एक्ट लागू है या नहीं, क्योंकि जो ओपीएस की घोषणा मुख्यमंत्री महोदय ने की थी वो सिर्फ राज्य कर्मचारियों के लिए की थी, उसमें विश्वविद्यालयों का नाम नहीं था। और तीसरी चीज़ कि जिन स्वशासी संस्थानों और निकायों में भविष्य निधि का पैसा करता था या ईपीएफ का पैसा करता था या कंट्रीब्यूटरी पेंशन फंड सीपीएफ का पैसा करता था, क्या वहाँ पर भी OPS लागू है या नहीं? इसका स्पष्टीकरण देते हुए विभाग ने जो लिख बताया है वो ये है। इस संदर्भ में सैमसंग के प्रपत्र चौबीस तीन बाईस की निरंतरता में लेख है कि जो राजकीय उपक्रम, तीनों प्रश्नों के अलग अलग उत्तर दिए जो राजकीय उपक्रम, स्वशासी निकाय, विश्वविद्यालय आदि एक एक चार के पश्चात अस्तित्व में आए हैं, उनके संबंध में उनके कर्मचारियों से एनपीएस की कटौती यथावत की जाएगी। यहाँ आदमी दिग्भ्रमित होता है। एक तरफ तो हम ये घोषणा पढ़ते हैं कि पुरानी एनपीएस को हटा दिया गया है और OPS को लागू कर दिया गया है। फिर यहाँ पर ये इसका उत्तर क्यों दिया गया है कि जो राजकीय उपक्रम, स्वशासी निकाय, विश्वविद्यालय आदि दिनांक एक एक चार के पश्चात अस्तित्व में आए हैं, उनके संबंध में उनके कर्मचारियों से एनपीएस की कटौती यथावत जारी रहेगी। तो इसका अर्थ यह है कि उन कर्मचारियों पर, यानी कर्मचारियों पर OPS लागू नहीं होगी। अब इसके अंतर्गत कौन से कर्मचारी आते हैं? क्या हम सभी कर्मचारी इसी ग्रुप में आते हैं जो एक एक चार के बाद नियुक्त हैं? अभी मैं आपको इसका संपूर्ण विवरण बताऊंगा, वीडियो में बने रहिए। दूसरे प्रश्न का उत्तर दिया है, जो राजकीय उपक्रम, स्वशासी निकाय, विश्वविद्यालय आदि दिनांक एक एक चार से पूर्व ही स्थापित हैं। यहाँ तो बाद में स्थापित वाले थे पहले प्रश्न में, यहाँ पर पूर्व ही स्थापित अस्तित्व में थे, परंतु वहाँ पुरानी पेंशन योजना लागू लागू नहीं थी और दिनांक एक एक चार के बाद उसके कर्मचारियों को नवीन पेंशन योजना लागू की गई। ऐसी संस्थाओं के कर्मचारियों से भी एनपीएस की कटौती यथावत की जाएगी। पहले और दूसरे प्रश्न में अंतर सिर्फ यह है कि पहले प्रश्न में वो निकाय, वो संस्थान एक एक चार के बाद में अस्तित्व में आया है, इसलिए वहाँ पर एनपीएस की कटौती लगातार की जाएगी, उन पर OPS लागू नहीं होगा, ये कहा गया है। दूसरे संस्थान जो ऐसे हैं जो एक एक चार से पहले ही स्थापित थे, लेकिन वहाँ पर पहले से भी OPS लागू नहीं थी, पहले से भी OPS लागू नहीं थी और वर्तमान में उनके कर्मचारियों की एनपीएस कट रही थी और आगे भी उनकी एनपीएस की कटौती ऐसे ही जारी रहेगी, ये स्पष्टीकरण दिया है वित्त विभाग ने। जिन संस्थाओं में एक एक चार से पूर्व पुरानी पेंशन योजना लागू नहीं थी तथा उसके बाद भी नवीन अंशदायी पेंशन योजना लागू नहीं की गई। तीसरा प्रश्न है कि जिन, जिनमें पहले से एनपीएस नहीं थी, जिनमें पहले से OPS नहीं थी और एक एक चार के बाद में भी एनपीएस लागू नहीं की गई वहाँ पर, इन संस्थाओं में कर्मचारी भविष्य निधि एवं अन्य प्रावधान एक्ट उन्नीस सौ चौवन के अंतर्गत ईपीएफ, सीपीएफ या अन्य योजना लागू है, वहाँ पर इन योजनाओं, इनमें से तीनों में से कोई भी योजना ईपीएफ, ईपीएफ, सीपीएफ के अंतर्गत ही कर्मचारियों के वेतन से कटौती की जाएगी, अर्थात वहाँ पर भी OPS लागू नहीं की जाएगी। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये नरेश जी जो हैं वो उनके मन में प्रश्न क्यों आया कि मुझे इसके बारे में स्पष्टीकरण चाहिए। यहाँ जो शब्द लिखा हुआ है राजकीय उपक्रम, ये राजकीय उपक्रम बहुत से ऐसे होते हैं सर जो सरकार द्वारा स्थापित किए जाते हैं, परंतु उनके कर्मचारी राज्य कर्मचारी नहीं माने जाते हैं। राज्य कर्मचारी वो हैं जिनमें, जिनके वेतन से स्टेट इंश्योरेंस का पैसा कटता है, उन्हीं को सिर्फ राज्य कर्मचारी का दर्जा दिया गया है। तो एनपीएस की जो स्कीम थी, जिन राज्य कर्मचारियों को एनपीएस कटता था उन्हीं के लिए OPS लागू की गई है। अर्थात आप सीधे शब्दों में ये समझें कि जिन कर्मचारियों का स्टेट इंश्योरेंस का पैसा कटता था उनको सरकार राज्य सरकार के कर्मचारी मानती है और राज्य सरकार के कर्मचारियों के लिए ही एनपीएस को हटाकर OPS लागू की गई है। मैं वापस आपको स्पष्ट कर दूं, ये राजकीय उपक्रम राजकीय राज्य कर्मचारियों के लिए, के लिए नहीं है। विश्वविद्यालय भी स्वशासी निकाय होते हैं और जैसे बिजली बोर्ड है, ये निगम है, तो यहाँ के कर्मचारियों पर, विश्वविद्यालय के कर्मचारियों पर और ऐसे निकाय जो राज्य ने राज्य सरकार ने स्थापित तो किए हैं लेकिन उनके कर्मचारियों को राज्य कर्मचारी का दर्जा प्राप्त नहीं है, जिनका स्टेट इंश्योरेंस का पैसा नहीं कटता है, उन पर OPS लागू नहीं होगी। उनके यहाँ जैसे पहले चल रहा था वही कार्य होता रहेगा। यदि आप अपने आप चेक कीजिए कि क्या आपका एसआई का पैसा कटता है, स्टेट इंश्योरेंस का पैसा कटता है वेतन से, तो आप राज्य कर्मचारी हैं। अगर आपका स्टेट इंश्योरेंस का पैसा नहीं कटता है तो आप राज्य सरकारी राज्य कर्मचारी नहीं हैं। और यदि आप राज्य कर्मचारी नहीं हैं तो आपके वेतन से जो कटौती पेंशन के संदर्भ में पहले होती आई है वही होती रहेगी, उसमें कोई परिवर्तन नहीं किया गया है। और जब भी कभी कोई नया परिवर्तन होगा तो आपको मैं वीडियो बनाकर सूचित करूंगा। नरेश जी, मैं समझता हूं आपको मेरे द्वारा दिए गए वीडियो से जानकारी मिल गई होगी। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मेरे वीडियो को देखा और उसके संदर्भ में एक अच्छा प्रश्न पूछा, जिससे मैं अन्य लोगों के मन में भी जो प्रश्न आ रहा होगा उसका समाधान कर पाया। और मैं आपके प्रश्नों का समाधान करके बहुत प्रसन्न होता हूँ। आपसे अनुरोध करता हूँ कि मेरे वीडियो को आप लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और आप, आप भी समय-समय पर मुझसे इस प्रकार के प्रश्न पूछते रहें। यदि मैं उसकी जानकारी रखूँगा, उसको समझ पाऊँगा तो निश्चित रूप से उसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा और आपकी समस्या का समाधान करूंगा। फिर एक नई जानकारी के साथ आपसे मिलता हूं। तब तक के लिए अनुमति चाहता हूं। जय हिंद, जय भारत।